नमस्ते दोस्तों, दोस्तों आज की कहानी का नाम है निर्वासन, इसके लेखक है मुन्सी प्रेमचन, आवाज सभीता धाया परशूराम, वही वही, दालान में ठेरो, मर्यादा, क्यों? क्या मुझ में कुछ छूत लग गई? प्रशूराम, पहले ये बताओ, तुम इतने दिनों कहां रही? किस के साथ रही? किस तरह रही? और फिर यहां किस के साथ आई? तब, तब विचार देखी जाएगी मर्यादा, क्या इन बातों के पूछने का यही वक्त है? फिर आवसर ना मिलेगा? प्रशूराम, हाँ, यही बात है, तुम स्नान करके नदी से तो मेरे साथ ही निकली थी, मेरे पीछे पीछे कुछ देर तक आई भी, मैं पीछे फिर फिर कर तुमें देखता जाता था, फिर एका एक तुम कहां गायब हो गई? मरियादा, तुमने देखा नहीं, नागा साधूं का एक दल सामने आ गया, सब आदमी इधर दर दोडने लगे, मैं भी धक्ये में पढ़कर जाने किधर चली गई? जरा भीड कम हुई, तो तुमें ढूंडने लगी, भासु का नाम ले लेकर पुकारने लगी, पर तुम ना दिखाई दिये? प्रशुराम, अच्छा, तब? मर्यादा, तब मैं एक किनारे बैठ कर रोने लगी, कुछ सूझ ही ने पढ़ता कि कहां जाऊं, किस से कहूं? आदमीयों से डर लगता था, संध्या तक वहीं बैठी रोती रही, परशुराम, इतना तूल क्यों देती हो, वहां से फिर कहां गई? मर्यादा, संध्या को एक युवक ने आकर मुझसे पूछा, तुमारे घर के लोग खो तो नहीं गए हैं, मैंने कहा, हाँ, तब उसने तुमारे नाम, पता, ठिकाना पूछा, उसने सब एक किताब पर लिख लिया, और मुझसे बोला, मेरे साथ आओ, मैं तुमें तुमारे अगर भेज दूँगा, परशूराम, वह आदमी कौन था, मर्यादा, वहां की सेवा समीती का स्वन सेवक, परशूराम, तो तुम उसके साथ हो ली, मर्यादा, और क्या करती, वह मुझे समीती के कारियाले में ले गया, वहां एक स्चामियाने में एक लंबी दाड़ी वाला मनुष्य बैठा हुआ, कुछ लिख रहा था, वही उन सेवकों का अद्यक्स था, और भी कितने ही सेवक वाँ खड़े थे, उसने मेरा पता ठिकाना रजिस्टर में लिख कर, मुझे एक अलग शामियाने में भेज दिया, जहां और भी कितनी खोई हुई इस्तरियां बैठी हुई थी, परशूराम, तुमने उसी वक्त अद्यक्स से क्यों न कहा, कि मुझे पहुचा दीजिये, मरियादा, मैंने एक बार नहीं, सेकड़ों बार कहा, लेकिन वह यही कहते रहे, जब तक मेला ना खत्म हो जाए, और सब खोई हुई इस्तरियां एकत्र ना हो जाए, मै भेजने का प्रबंद नहीं कर सकता, मेरे पास ना इतने आदमी है, ना इतना धन, प्रशूराम, धन की तुम्हें क्या कमी थी, कोई एक सोने की चीज बेच देती, तो काफिर पे मिल जाते, मरियादा, आदमी तो नहीं थे, प्रशूराम, तुमने ये कहा था, कि खर्च की क चिंता ना कीजिए, मैं अपना गेहना बेच कर अदा कर दूँगी, मरियादा, नहीं, ये तो मैंने नहीं कहा, प्रशूराम, तुम्हें उस दशा में भी गेहने इतने प्रिये थे, मरियादा, सब इस्तरियां कहने लगी, घबराई क्यों जाती हो, यहां किस बात का डर है, हम सभी जल्द से जल्द अपने घर पहुँचना चाहती हैं, मगर क्या करें, तब मैं भी चुप हो रही, प्रशूराम, और सब इस्तरियां कुए में गिर पड़ती, तो तुम भी गिर पड़ती, मरियादा, जानती तो थी, कि ये लोग धर्म के नाते मेरी रक्षा कर रहे ह कुछ मेरे नोकर या मजूर नहीं है, फिर आगर है किस मुख से करती, ये बात भी है कि बहुत सी इस्तरियों को वहां देखकर मुझे कुछ तसली हो गई, प्रशूराम, हाँ, इस से बढ़कर तसकीन की और क्या बात हो सकती थी, अच्छा, वहां कह दिन तसकीन का आनद देला तो दूसरे ही दिन उठ गया होगा, मरियादा, रात भर मैं इस्तरियों के साथ उसी शामियाने में रही, परशूराम, अच्छा, तुमने मुझे तार क्योंने दिलवा दिया, मरियादा, मैंने समझा, जब ये लोग पहुंचाने को कहते ही हैं, तो तार क्यों दूँ परशूराम, खेर, रात को तुम वही रही, युवक बार बार भीतर आते जाते रहे होंगे, मरियादा, केवल एक बार एक सेवक भोजन के लिए पूछने आया था, जब हम सबों ने खाने से इनकार कर दिया, तो वे चला गया, और फिर कोई ना आया, मैं रात भर जाकती ही परशूराम, ये मैं कभी ने मानूंगा कि इतने युवक वहां थे और कोई अंदर ना गया होगा, स्मिती के युवक आखाश के देवता तो नहीं होते, खेर, वे दाड़ी वाला अध्यक्स तो जरूर ही देख भाल करने गया होगा, मर्यादा, हाँ, वह आते थे, पर द्वार पर से पूच पूच कर लोट जाते थे, हाँ, जब एक महिला के पेट में दर्द होने लगा था, तो दो तिन बार दवाएं पिलाने आये थे, परशूराम, निकले न सही बात, मैं इन धूरतों की नस नस पहचानता हूँ, विशे क्यों, तुम्हारे पेट में तो दर्द नहीं होने लगा था, मर्यादा, तुम एक सादू पूरिश पर आक्षिप कर रहे हो, वह बेचारे एक तो मेरे बाप के बराबर थे, दूसरे आखे नीची किये रहने के सिवाए, कभी किसी पर सीधी निगा नहीं रखते थे, एक स्वेम सेवक हम सब इस्तरियों को साथ लेकर मुख्य मुख्य पवित्र स्थानों का दर्शन कराने गया, दोपहर को लोटकर सबोंने भोजन किया, प्रशिव राम, तो वहां तुमने सहर सेपाटा भी खूब किया, कोई कष्ट नहीं होने पाया, भोजन के बाद गना ब सबोंने भोजन किया, प्रशिव राम, तो वहां तुमने सहर सेपाटा भी खूब किया, कोई कष्ट नहीं होने पाया, भोजन के बाद गना बजाना हुआ होगा, मरियाधा, गना बजाना तो नहीं, हाँ, सब अपना अपना दुखडा रोती रही, शाम तक मेला उठ गया, तो दो सेवक हम लोगों को लेकर स्टेशन पर आए, प्रशूराम, मगर तुम तो आज साथ में दिन आ रही हो, और वह भी आके ली, मरियाधा, स्टेशन पर एक दुरगटना हो गई, प्रशूराम, हाँ, ये तो मैं समझी रहा था, क्या दुरगटना हुई, मरियाधा, कि इस्तरिक हो गई है, उनका भला सा नाम है, गोरे गोरे लंबे से खुबसूरत आदमी है, लकनव मकान है, जवाई टीले में, तुम्हारा हुलिया उसने ऐसा ठीक बयान किया, कि मुझे उस पर विश्वास आ गया, मैं सामने आकर बोली, तुम बाबुजी को जानते हो, व तुम्हारे स्वामी जी घबरा रहे होंगे, स्वेम सेविक ने उससे दो चर बाते पूछ कर, मुझे उसके साथ कर दिया, मुझे क्या मालूम था, कि मैं किसी नर पिशास के हाथों में पढ़ी जाती हूँ, दिल में खुशी थी, कि अब बासुकों देखूंगी, तुमारे कोई दलाल था, परशूराम, तुम्हें ये नहीं सुजी, कि उससे कहती, जाकर बाबुजी को भेज दो, मरियादा, अदिल दिन आते हैं, तो बुद्धी भृष्टो जाती है, परशूराम, कोई आ रहा है, मरियादा, मैं गुसल खाने में छिपी जाती हूँ, परशूराम आओ भाबी, क्या अभी सोई नहीं, दस तो बज गए होंगे, भाबी, वासुदेव को देखने को जी चाहता था भहिया, क्या सो गया, परशूराम, हाँ, वे तो अभी रोते-रोते सो गया है, भाबी, कुछ मरियादा का पता मिला, अब पता मिले, तो भी तुम्हारे किस का परशूराम की, घर से निकली हुई इस्त्रिया, थान से छूटी हुई घोडी है, जिसका कुछ भरोसा नहीं, परशूराम, कहा से कहा मैं उसे लेकर नहाने गया, भाबी, होनहार है भहिया, होनहार, अच्छा, तो मैं जाती हूँ, मरियादा, बहार आकर, होनहार नहीं है, वासू देव को प्यार करने के बहाने, तुम इस घर पर अधिकार जमाना चाहती हो, परशूराम, बको मत, वह दलाल तुम्हें कहां ले गया, मरियादा, स्वामी, यह नहीं बोचिये, मुझे कहते लज्जा आती है, परशूराम, यहां आते तो और भी लज्जा आनी चाहि हो, मरियादा, सामला साथ छोटे डील का आदमी था, नीचा कुर्ता पहने वे था, परशूराम, गले में तबीजे भी थी, मरियादा, हां थी तो, परशूराम, वह धरमशाले का महितर था, मैंने उससे तुम्हारे गुम हो जाने की चर्चा की थी, उस दोस्ट ने उसका य स्वांग रचा, मरियादा, मुझे तो वह कोई ब्रह्मन मालूम होता था, परशूराम, नहीं, महितर था, वह तुम्हें अपने घर ले गया, मरियादा, हां, उसने मुझे तांगे पर बेठाया और एक तंग गली में एक छोटे से मकान के अंदर ले जाकर बोला, तुम यह नहीं बैठो, तुम्हारे बाबुजी यहीं आएंगे, अब मुझे विदित हुआ कि मुझे धोका दिया गया, रोने लगी, वह आदमी थोड़ी देर के बाद चला गया, और एक बुढ़िया आकर मुझे भांती-भांती के प्रलोभन देने लगी, सारी रात रोकर काती, द तुम्हें उससे कहीं अच्छा घर देंगे, जहां तुम सोने के कोर खाओगी और सोने से लग जाओगी, जब मैंने देखा कि यहां से किसी तरह नहीं निकल सकती, तो मैंने कोशल करने का निश्चे किया, परशूराम, खेर, सुन चुका, मैं तुम्हारा ही कहना मान लेता ह तुम्हें अपने स्तित्व की रक्षा की, पर मेरा हरदय तुमसे घरना करता है, तुम मेरे लिए फिर वे नहीं हो सकती, जो पहले थी, इस घर में तुम्हारे ले स्थान नहीं है, मरियादा, स्वामी जी यह अन्यायने कीजिए, मैं आपकी वही स्त्री हूँ, जो पहले थ सोचिये, मेरी क्या दशा होगी, परशूराम, मैं यह सब सोच चुका और निश्चे कर चुका, अच्छे दिन से यही सोच रहा हूँ, तुम जानती हो कि मुझे समाज का भेह नहीं है, छूत विचार को मैंने पहले ही तिलांजली दे दी, देवी देवताओं को पहले ही वि अगर ये अन्याय है, तो इश्वर की ओर से है, मेरा दोश नहीं, मरियादा, मेरी विवस्ता पर आपको जरावी दया नहीं आती, परशूराम, जहां ग्रणा है वहाँ दया कहां, मैं अब भी तुमारा भरण पोशन करने को तयार हूँ, जब तक जिऊंगा, तुमें अन्न वस्त्र का कष्ट ना होगा, पर तुम मेरी इस्त्री नहीं हो सकती, मरियादा, मैं अपने पूत्र का मुहन देखूं, अगर किसी ने मुझे स्पर्ष भी किया हो, परशूराम, तुमारा किसी अन्य पुरुष के साथ शन भर भी एकांत में रहना, तुमारे पती वृत को न जवरदस्ती मुझे अपना उचिस्ट भोजन खिला दिया होता, तो तुम मुझे स्युकार करती, मरियादा, वो है, वो है, तो दूसरी बात है, परशूराम, नहीं, एक ही बात है, जहां भाओं का संबंध है, वहां तर्क और न्याय से काम नहीं चलता, यहां तक कि अगर क कोई कह दे कि तुमारे पानी को महितर ने छू लिया है, तब भी उसे घ्रन करने से तुम्हें घ्रना आएगी, अपने ही दिल से सोचो कि तुमारे साथ न्याय कर रहा हूं या अन्याय, मरियादा, मैं तुमारी छूई हुई चीजे ना खाती, तुमसे प्रथक रहती, पर तुम्हें घर से तो ने निकाल सकती थी, मुझे इसलिए ने दुदकार रहे हो कि तुम घर के स्वामी हो और समस्ते हो कि मैं इसका पालन करता हूं, परशूराम, ये बात नहीं है, मैं इतना नीच नहीं हूं, मरियादा, तो तुमारा ये अंतिम निश्य है, परशूराम, ह मुझे वासू देव को ले जाने दोगे, परशूराम, वासू देव मेरा पुत्र है, मरियादा, उसे एक बार प्यार कर लेने दोगे, परशूराम, अपनी इच्छा से नहीं, तुमारी इच्छा हो, तो दूर से देख सकती हो, मरियादा, तो जाने दो, मैं देखूंगी, स झाल झाल